नमस्कार, shekharvaani में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Arun Shekhar. shekharvaani में इन दिनों एक श्रृंखला चल रही है, एक बहुमुखी प्रतिभा के धनी Atul Srivastava जी से बातचीत। बड़ी इंटरेस्टिंग बातचीत है जिसमें कि नए नए रंग खुल रहे हैं, किस तरह से अभिनेता को ट्रेनिंग लेनी चाहिए, साहित्य कितना ज़रूरी है, इन सब बातों को लेकर के। तो ये तीसरा एपिसोड है, इसमें कुछ नए भेद खुलेंगे, नई बातें निकल के आएंगी। लेकिन अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए बातचीत को आगे बढ़ाते हैं।
सबसे पहले सोच पे काम करता हूँ। क्या होता है, एक रेगुलर जो इंस्टीट्यूट है वो सारी रेगुलर ट्रेनिंग तो देता है, वॉइस पे एक्सरसाइजेस है ना, इम्प्रोवाइजेशन, ट्रस्ट एक्सरसाइजेस, जो तमाम की सिलेबस की चीज़ें हैं वो मैं नहीं बताता हूँ, क्योंकि सिलेबस तो वो पढ़ ही रहे हैं।
हम्म,
मैं वो बताता हूँ जो उनको कहीं और ले जाएगा, एक स्टेप ऊपर कर दे, उनको मेरे जाने के तुरंत बाद लगे कि आज मेरा कद बढ़ गया है।
हम्म। एनलाइटन होना जो हमने शुरू में बात की थी।
एनलाइटन होना जो ज़रूरी है, सोच देना। लोग कहते हैं कि कुछ सोचो, क्या सोचें, वो क्या सोचने की सोच देना वो मेरा काम है, जो मैं करके आता हूँ और जो निरंतर अपनी मेरी खोज चलती रहती है। अगर मैं थोड़े दिन स्टक हो जाता हूँ तो लगता नहीं है कुछ नया मिला नहीं है, तब मैं जल्दी से कोई बुक ले लेता हूँ, पढ़ लेता हूँ। चाहे मैं छः पेज की एक कहानी क्यों ना पढ़ लूँ। तो थोड़ी दिन पहले मैंने शॉपिंग करी है, तो अब मैं पढ़ूँगा और फिर मज़े लूँगा, फिर अपने अंदर का जो इनलाइटमेंट होगा उसको अनुभव करूँगा, और कहीं रोल वैसा मिल गया तो इम्प्लीमेंट कर दूँगा।
एक चीज़ पढ़ने के बारे में और है कि भले ही आपने कोई किताब अगर दस साल पहले पढ़ी है, बीस साल पहले पढ़ी, आज अगर आप पढ़ते हैं तो एक नया आयाम उसी किताब में निकल कर आता है। ये मैंने अनुभव किया।
और क्यों आ, आ, आप, आपकी जो दिमागी कुव्वत है वो बढ़ती जा रही है ना।
बिल्कुल।
तो हमारी उस समय समझ नहीं थी, आज समझ है। आज अच्छा अच्छा आओ हो ये ये कहना चाह रहा था।
हाँ।
तो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, उसके इंटरप्रिटेशन है, और लकीली हम इस फील्ड में निरंतर काम कर रहे हैं तो हमारी तो समझ बढ़ती जा रही है ना। तो फिर अरे ये राइटर ये कहना, जैसे अजनबी अल्बेयर कामू का मैंने तब पढ़ा था सालों पहले, और उसको जब अब पढ़ते हैं तो उफ,
हम्म, हम्म, ये कह रहा था,
ये कह रहा था, तब हम नहीं समझ पाए थे।
हाँ, तो हमने एक्टिंग देखी और थोड़ा कैरेक्टर देखा।
हाँ, तब हम अभी हमने पचास कलर्स देखे उसके, उसके स्ट्रोक्स देख रहा हूँ, रिलेशनशिप के स्ट्रोक्स कौन से जा रहे हैं, किस कलर में जा रहे हैं, किस इमोशन की शेड है, क्या है, अगर कोई बीमार है तो वो कौन सी बीमारी है, है ना। तो वो देख रहे हैं, हल्के हल्के शेड्स देख रहे हैं, हमारे अंदर पेंटिंग भी जा रही है, हमें कलर्स भी देख रहे हैं, हमें उस मूड का कलर दिख रहा है, पहले नहीं देखता था।
तो ऐसी चीज़ें कभी कभी ना हर दस साल में, हर पाँच साल में ना दो तीन बार पढ़ते रहनी चाहिए, जो अच्छे साहित्य माना गया है।
अच्छे क्लासिक्स हैं।
अच्छे क्लासिक्स है ना, पढ़ते रहना चाहिए, क्योंकि तब आप शायद वो चीज़ नहीं समझ पाए थे। तो आप पढ़ेंगे अल्बेर कामू, ऐसे बहुत हैं। मैंने भगवती चरण वर्मा जी, सबई न चाहत राम गोसाई,
हम्म। हम्म।
उसको मैंने पहले पढ़ा था, उसके बाद दोबारा पढ़ा, फिर तिबारा पढ़ा। जब मैंने सीरियल किया, तिग्मांशु धूलिया डायरेक्ट किया था, तब मैंने फिर से एक बार पढ़ा।
हम्म।
हाँ हाँ, तब मुझे समझ बढ़ी, क्योंकि तब क्या होता है कि सब लोग बचपन से इतने शौकीन हो पढ़ने के, मैगज़ीन पढ़ने के, पॉलिटिकल जानकारी लेने के, हर तरह की अवेयरनेस लेने की, ज़रूरी नहीं है।
हम्म।
और मैं ऐसा कतई नहीं था। और किसी को गलतफहमी ना हो कि मैं बहुत ही उस तरह से पढ़ने लिखने वाला था, नहीं, मैं नहीं था, मैं खेलने कूदने वाला था। पढ़ना लिखना मैंने थिएटर में शुरू किया। पढ़ना लिखने से मतलब ये नहीं है कि मैं जो सब्जेक्ट वो उसकी बात कर रहा हूँ, मतलब ये अवेयरनेस वाली पढ़ाई, साहित्य वाली, ये मैं बाद में हुआ। ये थिएटर मेरी देन है जिसने मुझे अवेयर किया, जानने के लिए खोजी बनाया।
रंगमंच में ये एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है सीखने सिखाने का। कुछ स्टूडेंट्स या मैं कहूँगा कि कुछ कलाकार हैं, मिलते हैं और इस बात का ज़िक्र करते हैं कि अतुल जी से मिलकर मैं बहुत चार्ज हो जाता हूँ। तो ये कैसा सिलसिला है आपका?
हाँ नहीं है, ऑब्वियस है, जो जिन लड़कों ने हमारे साथ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में मैंने शायद क्लासेस की होंगी उनकी, या एफटीआई में या भारतीय नाट्य अकेडमी में, तो वो जो मेरे सिस्टम को जानते हैं और उन्होंने मुझसे क्या वाइब्रेशन मिलती है, मुझसे क्या चीज़ें मिलती हैं, उन्होंने अपना उसको सजो के रखा हुआ है।
हम्म।
और जब वो उनको ऐसा लगता है कि वो थोड़े से उन्हें चार्ज होना है तो मुझसे मिल के तीन चार लड़के एक साथ मिलते हैं और साथ में कभी-कभी फिल्म भी देख लेते हैं, फिर डिस्कस कर लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं। तो उसके पीछे कई कारण होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो बहुत बिज़ी है, मान लीजिए उसमें तो कई लड़के बहुत बिज़ी हैं, काम कर रहे हैं, अच्छा पैसा कमा रहे हैं, लेकिन फिर भी उन्हें लग रहा है वही चीज़ है, भूख ग्लास भरने और खाली करने वाली बात है।
हम्म। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
उन्हें लग रहा है कुछ कुछ कमी है, कुछ नया, कुछ चार्ज होना है, कुछ नई दशाएं दिशाएं जाननी है वो।
हाँ।
और या कुछ लड़के बहुत दिन से काम नहीं मिला तो वो थोड़ा डिप्रेस फील कर रहे हैं, लो फील कर रहे हैं इनफैक्ट।
हम्म।
तो वो मिल के सब फ़ोन करते हैं, एक समय निकाल के बातचीत होती है, तो वाकई में उन्हें लगता है कि वो चार्ज हो गए, क्योंकि हमारे पास कोई बात ही नहीं है, है ना।
हम्म।
खोज की बातें हैं, वो भी एक्टिंग की।
हाँ।
और जब एक्टिंग की हम बात करेंगे तो ऑब्वियस है कि अपनी बात करेंगे, अपने इंस्ट्रूमेंट की बात करेंगे।
हम्म।
हमने हम जब पेंटिंग की बात करेंगे तो ब्रश तो होगा, लेकिन कैनवस के बगैर तो नहीं होगा ना।
हाँ। हाँ।
और कैनवस ज़रूरी नहीं है कि वो साक्षात कैनवस बनाया जाए, कैनवस ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, मतलब वो किस पे टच किया जाए ब्रश, वो हिस्सा चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये दोनों हिस्से जब हम हैं ही हमारे पास, तो हम उसकी बात करते हैं, वो चार्ज महसूस करते हैं और मुझे भी अच्छा लगता है। तो सबसे बड़ी चीज़ क्या है ना कि ये ज़रूरी नहीं है कि कोई डबल ट्रिपल डॉक्टर हो, पीएचडी हो, बहुत काबिल मैथमेटिशियन हो, है ना, अपने प्रोफेशन में काबिल हो और टीचर उतना ही अच्छा हो।
हम्म। हाँ। हम्म।
दोनों चीज़ अलग है।
अलग है बिल्कुल।
और जो मीडियोकर स्टूडेंट रहा है और एक्सपीरियंस से सीखा है, फिर उस सब्जेक्ट को वो अगर स्टूडेंट को सिखा रहा है या बता रहा है, वो उनसे कहीं अच्छा टीचर हो सकता है और उनके स्टूडेंट शायद हंड्रेड परसेंट लाएंगे।
हम्म।
और जो काबिल आदमी जो टीचर है, जो वाकई में प्रोफेशनल टीचर है, उसके बच्चे कम परसेंटेज लाएंगे, है ना।
हम्म।
ये देखा गया है। तो ये दोनों चीज़ें बड़ी अलहदा है, है ना।
बिल्कुल अलग है। ये सिखाना और जैसे कि कुछ लोग कहेंगे कि वो वो फ्लॉप एक्टर हैं, ये चलो टीचिंग में उतर आए, इस पर मैं नहीं अग्री करता हूँ।
हाँ हाँ
कोई दोनों अलग चीज़ें हैं, कोई चीज़ जानना और दूसरे को बताना। जैसे आप सचिन के टीचर गुरुजी हैं आचरेकर, अब रमाकांत आचरेकर जी खुद इतने बड़े कहाँ रहे क्रिकेटर, कौन जानता था?
बिल्कुल। हाँ कौन रहा है?
वो सचिन तेंदुलकर की वजह से जाने गए, है ना, उनकी वजह से, क्योंकि उनका शिष्य इतना बड़ा बना।
हाँ तो देखो, खेल के दांव पेच तो नहीं पता थे, लेकिन परफॉर्मर शायद वो इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन उन्हें कैसे उसको सिखाना है इसका ज्ञान था और निरंतर चलता रहा।
हम्म। हाँ, इसका ज्ञान था।
उनके कितने स्टूडेंट्स,
चाणक्य चंद्रगुप्त, चाणक्य ने चंद्रगुप्त को राजा बना दिया, को तो खुद क्यों नहीं बने?
चंद्र ये राजा खुद क्यों नहीं बने, ये तो कोई बात नहीं हुई।
अरे ये तो कोई बात ही नहीं है।
तो अरे मैं जब कॉमर्स पढ़ता था, बीकॉम किया मैंने, तो हमारे एक टीचर थे अकाउंटेंसी के, उनका नाम था, नाम कुछ और था, उनको हम निराला निराला के नाम से जानते थे, निराला सर।
हाँ। हम्म।
तो थोड़ी उनकी कोचिंग ज्वाइन की थी, शाम को हम लोग पढ़ने जाते थे। तो वो शायद हाइडिल में ए, काम करते, नौकरी अकाउंटेंट थे शायद, लेकिन उनको शौक था पढ़ाने का।
हम्म।
तो उन्होंने अपनी असलियत बताई। टेंथ में थर्ड डिवीज़न, ट्वेल्थ में थर्ड डिवीज़न और बी कॉम में थर्ड डिवीज़न, एम कॉम में थर्ड डिवीज़न।
हम्म। हाँ। हाँ।
मैं आज अकाउंटेंट हूँ, नौकरी करता हूँ, लेकिन ये मेरा दावा है कि हमसे अच्छी अकाउंटेंसी कोई पढ़ा नहीं सकता।
हम्म।
और उनका दावा जो था उससे ज़्यादा तारीफ़ हम करते थे।
हाँ।
एक बार एक एक उसमें लेसन है, अगर जिसने किया हो, बैंक रिकन्सिलेशन स्टेटमेंट, है ना, वो बनाया जाता है अकाउंटेंसी में, जो बैंक से रिलेटेड होता है।
अच्छा। हम्म।
मतलब जो मेरे दिमाग में घुसता ही नहीं था।
हम्म।
यार कैसे होगा ये? उन्होंने एक क्लास में दो घंटे की ऐसा कर दिया कि हमसे कोई सीख ले, कि मैं टीचर हो गया कि जितनी कॉम्प्लिकेशन ले आओ हम उसको सॉल्व कर देंगे।
ओह! हम्म हम्म।
तो ये होता है। तो वो थर्ड थर्ड डिविजनर थे, तो उन्होंने कहा कि इस बात जब पूछा तो उन्होंने यही जवाब दिया कि हमने अपने आप को उस तरह से तैयार किया कि मैं जितना वीक था मैं उसकी तह पे गया। जैसे हम एक्टर लोग तह पे जाते हैं ना, कि हम क्यों वीक थे, मुझे क्यों नहीं समझ में आता था, टीचर क्यों नहीं समझा पाता था, है ना।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ ये।
तो ये सारी उनमें तह में गए, एकदम पीछे गए, फिर उन्हें सारे सबके सॉल्यूशंस निकाले और वो एक अच्छे टीचर बन गए। उनका इसलिए मैं नहीं समझ पाता था, जिसके पीछे उनका टीचर भी दोषी है और उनकी आसपास की साइकी भी दोषी है, उनकी खुद की साइकी भी दोषी है।
करेक्ट। हम्म।
तो वो कैसे हमको प्रिपेयर करते थे, अब तुम तैयार हो सीखने के लिए। पहले एकदम कहते घबराओ मत, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, बस तुम प्रेजेंट रहो यहाँ पे, बस तुम हमें सुनो, मैं कुछ डराऊंगा नहीं, बहुत आसान चीज़ बता रहा हूँ।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो ऐसे टीचिंग एक अलग चीज़ है, थोड़ा अलग में चला गया है ना, ज़्यादा हो गया नहीं।
नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल ज़रूरी है ये उदाहरण भी ज़रूरी हैं क्योंकि सिखाने में ये बहुत काम आते हैं।
हाँ, तो वही मेरा है कि मैं जिन जिन दिक्कतों से गुजरा हूँ, जो मुझे पता है, और मतलब क्या हर एक्टर की अपनी दिक्कत होती है, जो शुरू से कॉन्फिडेंट होता है, कुछ शुरू से कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं, है ना, उनके अंदर कमी रहती है, कुछ कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, उनके कई कारण होते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो कुछ परफॉर्मर अच्छे होते हैं, एक्टर अच्छे नहीं होते।
हाँ। अब इन दो दो शब्दों को बहुत सारे एक्टर बहुत सारे परफॉर्मर ना अलग कर पाएँ तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप इसने बता दिया कि एक्टर अच्छे हैं परफॉर्मर नहीं कुछ परफॉर्मर अच्छे हैं एक्टर अच्छा नहीं ये दो बड़ी डिफरेंट चीज़ें हैं।
देखो देखो परफॉर्मर तो दोनों शर्तों में अच्छा होना पड़ेगा।
हम्म।
एक बेहतरीन परफॉर्मर है, है ना, एक्टर वीक है, डिज़ाइनर वीक है, गलत डिज़ाइन कर देता है लेकिन कन्विक्शन के साथ करता है, रुला देता है, हंसा देता है, सब कर देता है, लेकिन वो वीक है एज डिज़ाइनर, मतलब एक्टर वीक है उसका।
हम्म। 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 हम्म।
तो और एक अच्छा एक्टर है, उसको परफॉर्मर तो होना ही पड़ेगा, कन्विक्शन होना ही है, है ना, और कन्वे करना ही है, ट्रुथफुल होना ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सारे फ़र्क हैं जो सबको जानना बहुत ज़रूरी है। फिर से वही बात है, जो आपने जिस तरह से ट्रेनिंग ली है और जिससे जिससे ली है।
हम्म।
कुछ लोग कहते हैं मैं उनके साथ काम किया, मैं कहता हूँ बहुतों के साथ करो, नहीं वो उस लेवल के डायरेक्टर नहीं है, बात ये नहीं है, लेवल नहीं है, किसी का नाम बहुत हो ना हो, कि हो सकता है उसको प्ले डायरेक्ट करने का तरीका उसका डिफरेंट हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप नई स्कूलिंग सीख रहे हो, एक डायरेक्टर एक स्कूल लेके आता है, है ना, और चार डायरेक्टर चार स्कूल लेके आते हैं, तो आपकी स्कूलिंग चार हो गई ना।
करेक्ट। हम्म बराबर।
तो अब आपको चार तरीके से ऐसे फॉर्म्स होती हैं, है ना, कि स्टाइलाइज, ठीक है, रियलिस्टिक, सर रियलिस्टिक एंड एक्सपेरिमेंटल।
हम्म।
तो अगर हर थिएटर के साथ, और लकी मैं रहा हूँ कि मैंने हर डायरेक्टर के साथ काम किया जो थोड़े स्टाइलाइज भी थे और थोड़े प्ले मैंने वैसे भी किए जो <clears throat> कॉमेडिया दिलाते टाइप के भी थे।
हाँ, उसका ज़िक्र ज़रूरी है, क्योंकि आपने एक बार ज़िक्र किया था कि शुरुआत में मैं शायद यही करता था, कॉमेडिया दिलाते ही करता था।
हाँ। हाँ, कॉमेडिया दिलाते एक फॉर्म है जो एक्टिंग में मतलब लाउडर चीज़ें हैं, है ना, जेस्चर लाउडर होते हैं कॉमेडी में, और जो सीरियस में होता है उसको मेलोड्रामा बोलते हैं।
उसके हम्म।
लेकिन ये बड़े बड़े जेस्चर और फास्ट होते हैं, वो खैर बहुत डिटेल बताने की ज़रूरत नहीं, लेकिन वो मैं बचपन से मस्ती करता था।
हम्म।
उसकी सबकी टाइमिंग होती है, उसकी सबकी रिदम होती है, उसकी सबकी म्यूज़िक होती है।
हाँ।
फिर से मैं कहूँगा कहीं ना कहीं गॉड गिफ्टेड शायद था मेरे अंदर, लेकिन उसको मांझना बहुत ज़रूरी है, उसको अपने आप को ट्रेन करना बहुत ज़रूरी है, और उसके लिए आपके चक्षु खुले हों और ऊपर वाले की कृपा हो कि आपको सही पाथ मिलता चला जाए, ये ज़रूरी है कि आप ग्रीन को ग्रीन ही कहें।
हम्म। हम्म। ये बहुत ज़रूरी है। हाँ, हाँ।
<coughs> मैं जैसे हूँ, मैं अक्सर जो कलर थोड़ा भ्रमित रहता हूँ मैं, है ना, तो मैं कलर शायद गलत बता दूँ तो वो क्या हो गया, वो वो टेक्निकलिटीज़ हो गई अगर मैं कलर गलत बता रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
लेकिन जो फील कर रहा हूँ उस कलर का, जो उसकी वाइब्रेशन ले रहा हूँ, जो महसूस कर रहा हूँ, जो उसकी खुशबू ले रहा हूँ, वो सही ले रहा हूँ।
हम्म।
ठीक है, मैं नाम शायद बता दूँ गलत, अरे इसको ये कहते हैं, हो सकता, ठीक है, वो तो जानकारी हो गई है, लेकिन ज्ञान को अंदर समाहित करना वो टैलेंट हो गया।
हम्म।
जानकारी, अवेयरनेस अलग चीज़ है, और जो अंदर आप ले जाते हैं वो टैलेंट है। जो महसूस सीधे सीधे कनेक्ट हो गए, ये जो बैम्बू का ये इसके कलर से पत्तियां हैं, आप इससे बना ले रिलेशन, अगर आपने महसूस कर लिया, उसको महसूस कर लिया, तो यू आर टैलेंटेड.
हम्म। हम्म। करेक्ट। तो ये आपने ट्रेनिंग की और टीचिंग की ये तमाम बातें करते हुए अब हम आ जाते हैं पूरी तरह से प्रोफेशनल इस नगरी में, इस मुंबई में, जहाँ पर ये माया नगरी है, सिनेमा का संसार है। और अंततः हर कलाकार की इच्छा होती है कि सिनेमा में, टेलीविज़न में वो काम करे, वो बड़ा नाम हो। अगर कोई कहता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है तो वो झूठ बोलता है, मुझे लगता है। हर कलाकार की इच्छा होती है, वो कहाँ तक सबकी इच्छा पूरी ही हो जाए ऐसा भी नहीं होता, कुछ कम होती है, ज़्यादा होती है, नहीं होती। तो आपका ये कैसा सफ़र रहा और कहाँ से स्टार्ट किया, कहाँ से आरंभ किया ये सफ़र आपने, उसकी क्या कहानी रही और ये कैसे चला?
मुंबई की कहानी ये रही कि जैसे मैंने पहले बताया कि मैं मैं मुंबई तभी जाऊंगा फिल्म इंडस्ट्री में जब मैं लुक वाइज थोड़ा बड़ा तो दिखूं, मैं मैं उम्र से कम लगता था, है ना?
हम्म। अच्छा, हाँ, ये बड़ा देखो।
तो मैं ना बच्चे का रोल कर पाऊँ ना बड़े का, कौन से रोल करूँगा मैं, किस हाँ फ्रेम में बैठूंगा, किस ब्रैकेट में आऊँगा।
हाँ हाँ। फ्रेम में बैठूंगा।
तो ये थोड़ी सी, और फिर दूसरी बात वही चीज़ है कि या तो मैं इतना अच्छी पर्सनालिटी हो फिजिकली कि वाह क्या स्मार्ट आदमी है, ये तो हीरो बनेगा, वैसा भी नहीं था, नहीं ना, ऐसे ही टाइप्स, मतलब जैसा हूँ वैसे ही था।
हम्म।
<laughs> तो लेकिन उसके अंदर वाव फैक्टर जब पैदा हुआ, वो मेरे थिएटर की वजह से आया और निरंतर काम 24 घंटे उसी में जीते थे दिल्ली में, 24 घंटे।
हम्म।
अब आप नया प्ले हो रहा है तो उसकी डिज़ाइनिंग की बात हो रही है, तो कुछ हो रही है, उसके कलर, उसके करेक्टर्स के रिलेशनशिप की बात हो रही है, इंटरप्रिटेशन की बात हो रही है। फुल 24 घंटे हमने जो नौ साढ़े नौ साल दिए ना, उसका नतीजा है कि आते ही जब एक काम किया तो एक से दो मिले।
हम्म।
और ये आपके हाथ में है कि आप को क्या करना है।
हम्म।
अगर आपको क्या करना है ये आपको पता है तो आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए क्या नहीं करना है।
हाँ।
You have to say no first, फिर यस वाला काम आएगा।
हम्म।
जब आप नो भी पकड़ते रहोगे तो यस वाला आएगा ही नहीं। ये थोड़ा हाँ इस नहीं, हाँ, इंडस्ट्री का ये थोड़ा रूल है कि आप एक बन जाती, छाप बन जाती, तो आप जिस
हाँ, मैं आप फ्री नहीं रहेंगे आप। हम्म। नो कहना बहुत हिम्मत का काम है, बहुत कहना,
हाँ नो कहना, हाँ तो ये लकीली मैंने कह कहता रहता हूँ मैं।
बहुत हिम्मत का काम।
<laughs> तो मैं बहुत इम्प्रेस कर नहीं पाता था, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं जो समझदार आदमी वो समझ जाएगा कि मैंने क्या प्रोसेस रहा होगा, जिस तरह का रिजल्ट मैंने दिया है।
हम्म। हम्म।
तो उसी में मेरी उधेड़बुन चलती थी। जब उन्होंने देखा रीमा लागू जी के साथ सीन था तो बहुत खुश हुए।
हम्म।
तो नसीर साहब का जिक्र करते थे मुझसे, मुझे भी अच्छा लगता था, प्राउड फील होता था कि मुझसे उनकी बातें करते हैं, उनकी सीन्स की बात करते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगा।
हम्म।
वो सीनियर मोस्ट आदमी इतना कमाल के, तो वो मुझसे कहते थे तुम भी ऐसे ही करते हो, तुम कमाल करते हो, ये वो, तो मुझे अच्छा लगता था, और क्या चाहिए। तो मैं जब कभी उनसे उस समय कभी स्ट्रगल करने उनके पास नहीं गया, लेकिन देर आए दुरुस्त आए और अच्छे से रोल हुआ, बहुत सराहा गया।
हम्म। ये सब स्कूल हैं।
अब स्कूल अपने आप में भाई बहुत बढ़िया काम किया उन्होंने। उन्होंने एक बात बड़ी अच्छी कही कि उन्होंने कहा कि आ, सारे डायरेक्टर और राइटर ये कहते पाए जाते हैं कि ये स्क्रिप्ट मेरा बेबी है।
हम्म।
डायरेक्टर कहता है ये मेरा बेबी है, कि लेकिन नहीं, जिस वक्त एक्टर उसको जज्ब कर लेता है, एक्टर नॉन एक्टर नहीं, तो वो उसका बेबी हो जाता है और आपसे ज़्यादा बेबी वो एक्टर हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो उसमें न्यूएंसेस वो डाल सकता है वो डायरेक्टर सोच भी नहीं सकता है।
हाँ।
जैसे तुमने फला सीन में डाला था, मुझसे कहते थे, वो मैंने भी नहीं सोचा था और तुमने मुझे सोचने पे मजबूर कर दिया कि इसी पाथ पे कुछ सीन और लिखाऊं।
अच्छा। हम्म। और सोचा जाए।
जब इतनी बड़ी बात कह दी तो मेरे लिए तो मैं तो गदगद हो गया, मैं अंदर से तो मैं इमोशनल हो गया, क्या बात है।
तो हमारे लिए ये ये छोटी खुशियाँ हैं, ये खुशियाँ एक दिन में नहीं आई हैं, ये ये निरंतर Lucknow 86 से लेके वो आज आई है ना।
एक दिन में नहीं आई। और कलाकार को और
और जिस वाव फैक्टर और निरंतर ढूंढ रहा हूँ, रोज़ मैंने चाय पी के खाली कर दिया, भरा है कि भाई I am talented वाला ग्लास भरा हुआ है, तो तो भरा ही रह जाएगा, फिर उतना ही उतना ही रहेगा, कम हो सकता है, ख़त्म हो जाता है, अब वो सूखता <laughs> सूख जाएगा।
जो आपने कहा ना कि वाव फैक्टर ढूंढने के लिए आपने स्ट्रगल किया, हम्म, उतना ही रहे नहीं, उतना भी फिर ख़त्म होता जाता है, हाँ सूखता रहेगा।
तो ये ईश्वर कृपा है जो ये समझ सबको देते रहे भाई।
हाँ,
मुझे
तो उस सीरियल के बाद फिर अपने सीरियल में थोड़ा सा
हाँ, फिर फिर छोड़ ही दिया। फिर वो सर्विस वाली बहू और वो मेरा लास्ट था, और उसके साथ ही मेरी टॉयलेट एक प्रेम कथा, और फिर इससे पहले मेरे ऊपर बेस थी, यहाँ सभी ज्ञानी हैं, और तमाम फिल्में फिर चलती रही, लुक्का छुपी, ये वो, वो तमाम बत्ती गुल,
हम्म, हाँ वो बहुत हम्म, बजरंगी भाईजान,
बजरंगी भाईजान, तो सिलसिला चलता रहा। ऐसा नहीं कि उसके बीच में फिल्में नहीं आई, वो फिर नो, बीच में बहुत नो भी कहता गया।
हाँ हाँ, ये जानना ज़रूरी है कि कहाँ से नो स्टार्ट करना है आपको, कितना आपको
हाँ हाँ, जो जो नहीं मुझे मन करता है सही है।
नहीं, ये बहुत बड़ी हिम्मत की बात है, ये सामान्य बात नहीं जिस सामान्य तरीके से आप बता दे रहे हैं कि आपने कह दिया नो।
हाँ, मतलब मेरा मेरा हाँ तो मतलब मेरा मकसद ये नहीं रहा कभी भी कि
हाँ, चार फ्लैट ले लूँ और <laughs>
ये नहीं रहा कि फ्लैट की गिनती बढ़ाऊं।
जितने करो दो शिफ्ट कर लेंगे, मैनेज कर लेंगे यार।
हाँ, तो मुझे लगा ना कि शायद फ्लैट से ज़्यादा खुश मैं एक फ्लैट में हूँ, फ्लैट्स से ज़्यादा खुश एक फ्लैट में हूँ, और वो खुशी ना मुझे शायद बीमार नहीं करेगी, वो मुझे बीपी नहीं करेगी, है ना, और ये असली खुशी है।
हम्म, हाँ। <laughs> बस करेक्ट है, ये बहुत बड़ी बात है। हम्म, हम्म,
तो ये भी मैं ऊपर वाले का धन्यवाद दूंगा जो मुझे समझ दे दी, और कोई अफसोस नहीं है इसका। मैं देख रहा हूँ कि काम जा रहा है, इतने पैसे का काम जा रहा है, लेकिन करके कहीं हो सकता हो मैं दुखी हो जाऊँ, हाँ, टेंशन में आ जाओ, तीन दिन टेंशन में पता लगा लो आपका बीपी बढ़ गया, नहीं आपका बीपी नहीं, डॉक्टर के पास गए बीपी बढ़ गया, कल से कंटिन्यू कर दीजिए दवा, और बीपी की दवा एक बार शुरू हो जाती तो बंद नहीं होती, डॉक्टर खुद समझाने लग जाता है, आज ही शुरू करिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ लेना चाहिए था, नहीं लेना चाहिए था। <laughs> तो तब पैसा गया। हाँ। हाँ,
तो मैं क्यों शुरू करूँ?
मुझे एक बार बोल दिया था डॉक्टर ने कि ऐसा शुरू करो, मगर नहीं लूँगा।
<laughs> हाँ हाँ हाँ, मैंने भी सेम किया।
मैंने कहा दौड़ भाग कर लूँगा, जो करना कर लूँगा, नहीं नहीं लिया मैंने।
मैं Lucknow में थोड़ा बीमार पड़ा, उस समय किसी वजह से बढ़ गया होगा, तो डॉक्टर ने कहा आप लकी हैं कि इतनी देर से शुरू की, कुछ लोग तो थर्टी फाइव में शुरू कर देते हैं।
हाँ।
तो मन में कहा कि आपने शुरू की होगी, हम तो ना करेंगे।
हम तो ना करेंगे। तो ये था आज का तीसरा एपिसोड जिसमें आपने देखा कि एक अभिनेता को साहित्य पढ़ना कितना ज़रूरी है, वो अपनी तैयारी कैसे करता है, इसके साथ ही जो अध्यापक है वो कैसा होता है और कोई भी अध्यापक अगर बनता है तो उसे कैसी तैयारी करनी चाहिए। इन सब बातों को लेकर ये बातचीत थी। अगला एपिसोड आप देखेंगे जो चौथा और अंतिम एपिसोड होगा वही बहुत इंटरेस्टिंग है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, अगले एपिसोड में मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, नमस्कार।